हलो माई देर स्टुडेंट्स, वेलकम तो माई चैनल अल्फा नॉलेज बॉक्स इस वीडियो में आज हम NCRT क्लास 3 एंग्लिज संतूर के चैप्टर 3 बेस्ट फ्रेंड्स की कोशन आशर को करने वाले हैं अगर अभी तक आपने इस चैप्टर की एक्स्प्लेनेशन वीडियो को, फन विद फ्रेंड्स की वीडियो को, चैप्टर 1 की वीडियो को और चैप्टर 2 की वीडियो को नहीं देखा है question है यहां पर answer मैंने पहले से लिख रखा है who were the four friends four friends या चार मित्र कौन थे four friends थे rectangle, circle, square and triangle इसलिए answer हो जाएगा the four friends were circle, square, triangle and rectangle second question है why were they fighting? वो fighting क्यों कर रहे थे वो लड़ाई क्यों कर रहे थे वो लड़ाई इसलिए कर रहे थे क्योंकि उनमें से सभी ये कह रहा था कि मैं best हूँ, मैं सबसे अच्छा हूँ answer हो जाएगा because they were all saying that I was the best question number three है who helped them to end their fight? उनकी fight को उनकी लड़ाई को खत्म करने में किसने help की? जब इन friends में लड़ाई बंद नहीं होती तो ये तह करते हैं कि हमें सबसे पहले जो मिलेगा उससे पूछेंगे कि कौन best है? इन्हें सबसे पहले star मिलता है जो समझदार होता है और इन्हें बताता है कि अगर आप मिल करके काम करो तो बहुत अच्छा pattern design बना सकते हो ये बात इनके समझ में आती है इस तरह से star इनकी fight को end करता है आंसर हो जाएगा the star helped them in ending their fight question no.4 है what lesson did the friends learn in the end? अंत में इन friends को क्या शिक्षा मिलती है? ये क्या सीखते हैं? अंत में इन friends को ये realize होता है कि वो गलत थे, वो mistake करे थे अगर वो मिल करके काम करें तो wonders create कर सकते हैं यानि आश्चर चकित कर देने वाली designs, patterns बना सकते हैं आंसर हो जाएगा the friends learn the lesson that together they can create wonders question no.5 है right if are true and if are false true के लिए deal खिये और false के लिए f लिखिये first true false है the circle does not have sharp edges circle के sharp edges नहीं होती है नुकीली edges नहीं होती है ये true statement है क्योंकि circle में कहीं पर कोई भी edge नहीं है जबकि rectangle में four edges है corner पर, square में four edges है corner पर और triangle में three edges है corner पर इस तरह से ये true statement है second statement है a square has four sides but not all of them are equal in size square इस तरह का होता है इसमें सभी sides equal होती है और यहाँ पर लिखा हुआ है not all them are equal यानि ये statement false statement है ये false statement हो गया तीसरा statement है the triangle has two sides triangle की two sides होती है triangle की two sides नहीं होती है triangle कुछ इस तरह का होता है और इसमें three sides होती है इसलिए ये false statement है last statement है the friends could decide who was the best among them क्या friends ये decide कर सकते थे कि उनमें से कौन सबसे अच्छा है कौन सबसे best है नहीं कर सकते थे क्योंकि हर शेप अपनी अपनी जगे पर best था इसलिए ये false statement है question number six है who is your friends what are the things you can do when your friends help you सबसे पहले यहां पर अपने friend का नाम बताए my friend is और उसका नाम बताए और जब भी वो आपकी help करता है suppose रास्ते में school में या पढ़ाई में तो उसी तरह से आप भी उसकी help करिए यह चीजें आपको लिखना है या discuss करना है यहां पर रोहन और रीता लिखा हुआ है अगर boyfriend है तो यहां पर boyfriend का नाम लिखे अगर girlfriend है तो यहां पर girlfriend का नाम लिखे रोहन और रीता is my best friend in class यहां पर girl है तो she लिखे otherwise he लिखे he help me understand lessons get me better at football and we work on school project together we have lot of fun playing games and doing crafts question number seven is look around you talk about the shapes of what you see अपने चारो और देखिए और यह देखिए कि आपके चारो और किस तरह के shape दिखाई दे रहे हैं उनके बारे में बात करिए अगर आप घर के अंदर हैं और घर के बाहर हैं तो भी आपको different type के shapes दिखाई देंगे अगर आप घर के अंदर हैं तो आपकी TV आपका fridge rectangle farm में होगा आपका carom board square farm में होगा आपकी wrist watch आपकी wall clock round shape में होगी इसी तरह से अगर गर्मी का मौसम है आइस क्रीम की कौन देखें आप तो वो triangle farm में होगी इस तरह से बहुत सारी चीजें आपको घर के अंदर different shape में मिल जाएंगी और अगर आप घर के बाहर निक into groups of five, five बच्चे, एक एक बच्चे का five group बनाएंगे, each of you will be one character in the story, story में five characters है, circle, square, triangle, rectangle और star, five groups में डिवाइड होने के बाद आपको इन सभी shapes का role play करना है, जिस तरह से story में इन सभी shapes में play किया है, take turn and read out the story, बारी बारी से आपको इन सभी के role में जो भी story दी है, उसे read करना enjoy by adding action to what you say, इसके साथ ही साथ इन सभी shapes ने जो भी बोला था, उसे बोलना है, और action के साथ बोलना है, और enjoy करना है, let us learn, चलो सीखे, read the following lines, a pigeon and an aunt become friends, यहाँ पर एक pigeon है और एक aunt है, जो कि friends है, दोस्त है, यहाँ पर आपको क्या समझाने की कोशिश की जारी है, उसे notice करिएगा notice that we use a before pigeon and an before aunt, इस sentence में आपको क्या ध्यान देना है, आपको यह ध्यान देना है कि pigeon से पहले a add किया गया है, और aunt से पहले an add किया गया है, यहाँ पर ध्यान दीजे, we use a before singular nouns that begin with consonant, यहाँ पर pigeon एक noun है और singular है, यानि एक है, एक से जादा नहीं है, तो इसके पहले a यूज किय चलिए आगे देखते हैं, an is used before singular noun that begins with vowel sounds, a, e, i, o, u, यह सारे vowels है, a से जिर्ट तक इन alphabet के अतिक्त जो alphabet बच रहे हैं, उन्हें consonant बोलते हैं, तो an का use कहाँ पर करेंगे, an का use तब करेंगे, जिब noun हो लेकिन singular हो, यहाँ पर aunt noun है, लेकिन singular है, यानि एक है, इसलिए यहाँ यह से start हो रहा है, और यह है vowel, तो vowel से जब भी कोई word start होगा, और singular noun हो, तो उसके सामने लगेगा, an, अब यहाँ पर question है, using this information, fill up the following blanks, यहाँ पर कुछ fill in the blanks दिये हुए हैं, इस information का use करके, इन fill ups को fill करना है, यहाँ पर ध्यान रखना है, कि a, e, i, o, और u, vowels होते हैं, और इनके पहले, यानि इन से start हुए word से पहले, an लगता है, और अगर word consonant से start है, तो वहाँ पर a लगेगा, question है, a, fill in the blanks using a, a का use करते हुए, यहाँ पर जो भी blanks हैं, उन्हें fill करना है, first fill in the blanks है, blank, dog is barking at the postman, कुता postman पर ढोगता है, यहाँ पर dog word है, और यह start है, d से, जो की consonant है, इसलिए यहाँ पर लगेगा, a, complete sentence हो जाएगा, a dog is barking at the postman, second fill in the blanks है, my mother gives chapaties to, blank space, cow everyday, मेरी माँ हर दिन, एक काई को चपातियां देती है, यहाँ पर cow का first letter, alphabet, जो है, वो है consonant, इसलिए यहाँ पर भी हो जाएगा, a cow, यहाँ पर सभी sentences में a ही लगेगा, क्योंकि question में बो लगया है, लेकिन समझना ज़रूरी है कि a क्यों लग रहा है, यहाँ पर भी sparrow का s consonant है, इसलिए यहाँ पर भी a लगेगा, b fill in the blanks है, fill in the blanks using an, यहाँ पर अब आपको an का use करना है, अब यह आपने देखा था, कि an का use करते हैं, जब blank के बाद वाला word, यहाँ पर वाला word, a से, e से, i से, o से, या you से start हो, यानि vowel से start हो, और singular form में हो, पहला fill in the blanks है, I saw blank space eagle yesterday, यहाँ पर eagle में e है, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा an, इसलिए तरह से सभी sentences में an हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर umbrella है, और umbrella you से start है, आइस्क्रीम है, और यह i से start है, इसलिए first statement हो जाएगा, I saw an eagle yesterday, second, Maya bought an umbrella for the monsoon, और last हो जाएगा, an ice cream man bring his skirt in the evening, c fill in the blanks है, fill in the blanks using a और n, यहाँ पर अब आपको ध्यान देना है कि कहाँ पर a यूज़ करना है, और कहाँ पर n यूज़ करना है, first statement यह sentence है, brown hen, lid, blank space, egg, यहाँ पर a इसलिए लिखाए, क्योंकि brown में b consonant है, और यहाँ पर n इसलिए लिखाए, क्योंकि egg में e vowel है, second sentence में eagle में e vowel है, और building में b consonant है, इसलिए eagle के पहले n होगा, और building के पहले e होगा, complete sentence हो जाएगा, an eagle set on a building, last sentence हो जाएगा, mary ate an apricot, a chiku and an orange, यहाँ पर n इसलिए लगेगा, क्योंकि यहाँ पर a वावल है, यहाँ पर a लगेगा, क्योंकि chiku में c consonant है, और orange में o वावल है, इसलिए यहाँ पर n लगेगा, अगली heading है, let us write, चलिए लिखें, एक question है, paste a picture of your friend, यह एक photo frame है, यहाँ पर आपको center में अपने friend की picture को test करना है, कुछ इस तरह से, आपका जो भी friend हो, और उसकी जो भी photo available हो, उसे इस तरह से test करना है, let us write, में be question है, write a few lines about your friend, by filling in the blanks, यहाँ पर my friend, यानि अपने friend के बारे में आपको लिखना है, यहाँ पर कुछ sentences दिये हुए हैं, इन्हें के according, इन्हें fill करके आपको इसे complete करना है, यह girl उसे लिखेगा, second sentence है, he, she is boy girl, अगर girl है तो आप लिखेंगे, she is a girl, अगर boy है तो आप लिखेंगे, he is a boy, तीसे sentence है, he, she is, यहाँ पर उसकी age लिखेगा, eight या nine years का होगा, years old, अगर boy है तो आप लिखेंगे, he is eight or nine years old, और अगर girls है तो आप लिखेंगे, she is eight or nine years old, इसी तरह से आपको उसका favorite color बताना है, यहाँ पर मैंने blue लिखा है, उसका जो भी favorite color है, उसका नाम यहाँ पर लिखेंगे, her favorite color is blue, fifth sentence है, he or she like to play football, यहाँ पर जो भी उसको game पिसंद है, उसका नाम लिखेगा, अगर boys है, तो he likes to play football, और अगर girls है, तो she likes to play यहाँ पर game का name, last sentence है, he or she want to become, यहाँ पर मैंने doctor और teacher लिखा है, वो जो भी बढ़ना चाहता है, यहाँ पर उसका नाम लिखे लिखेंगे, he wants to become a doctor, और she wants to become a teacher, इस तरह से आपको लिखना है, और last में आप लिखेंगे, I love my friend, मैं अपने दोस्त को प्यार करता हूँ, या करती हूँ, next heading है, let us draw, चलो करे, एक question है, use the space given below, to draw the four friends, you meet in chapter 3, chapter 3 में आप जिन four friends से मिले हैं, यहाँ पर उन्हें ड्रो करना है, chapter में four friends है, rectangle, circle, square और triangle, इस तरह से आपको भी यहाँ पर draw करना है, last heading है, let us explore, आईए जाने, यहाँ पर question है, draw pictures using the four friends mentioned in chapter 3, you can use the picture given below, for ideas, chapter में दिये हुए four friends, rectangle, circle, square और triangle का use करते हुए, यहाँ पर एक picture draw करिये, idea के लिए यहाँ पर एक picture दी हुई है, इसको ध्यान से देखे और अपनी picture को draw करिये, जैसे अगर आपको अपनी picture में hills बनानी है, तो इस तरह से triangle का use करिये, sun या moon बनाना है, तो circle का use करिये, buildings बनानी है, तो square और rectangle का use करिये, trees बनानी है, तो circle का use करिये, यहाँ पर rectangle का use कर स rectangle का यूज़ करिए इसी तरह से अगर आप अपने picture में एक hut बनाना चाहते हैं एक जोपड़ी बनाना चाहते हैं तो इस तरह से triangle का यूज़ करिए इस तरह से rectangle का यूज़ करिए इस तरह से window के लिए स्क्वाइर का यूज करिए इस तरह से होल बनाने के लिए सर्कल्स का यूज कर सकते हैं और डूर बनाने के लिए इस तरह से रेक्टेंगल का यूज करिए दिस इस दा एंड व वीडियो थैंक्स फर वाचिंग